जरूरतमंद को इस योजना के बारे में सब कुछ अच्छी बातें अच्छी तरह पता होनी चाहिए, तभी तो हमारा गरीब भाई बहन उसका फायदा उठा पाएगा। यानी सरकार आपके खाते में कुछ पैसे अलग से डालेगी।
नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ladli behna yojana की जो छठवीं किस्त है वो किस तारीख को आने वाली है और कितनी आने वाली है, और साथ में दिवाली में क्या उपहार मिलने वाला है, क्या गिफ्ट मिलने वाला है, आपको इस Video के माध्यम से फुल बताऊंगा मैं। आप गर्ल्स बॉयज़ जो भी हैं इस Video को देख रहे हैं तो फुल देखना है, रिश्तेदारों में शेयर करें, दोस्तों में शेयर करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक करें, क्योंकि रोज़ अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं। तो दोस्तों आप, आपको बता दें कि जो ladli behna yojana थी उसके तहत जो आपको एक हज़ार रुपये किस्त मिल रही थी, दीपावली के उपहार पर आपको और भी ज़्यादा बढ़कर मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ये एकदम सही बात है। और आपको जो बारह सौ पचास रुपये भी मिल रहे थे वो दीपावली के उपलक्ष्य पर आपको एक हज़ार से बढ़कर लेकर वो आ चुकी है पंद्रह सौ पचास रुपये। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह सौ रुपये मिलने वाली है आपको इस दीपावली के उपलक्ष्य पर। जी हाँ, shivrajsinghchouhan ने घोषणा कर दिया है कि इन सभी बहनों को दीपावली पर उनको अलग से ढाई सौ रुपये डाले जाएंगे। बारह सौ पचास की जो किस्त थी सब मिलाकर पंद्रह सौ रुपये डाले जाएंगे। साथ में जो ये योजना में काफ़ी हल्ला हो चुका है कि इस योजना के तहत सभी बहनों को मोबाइल प्रोवाइड कर रही है सरकार, मोबाइल देने वाली है। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, आपको मोबाइल नहीं मिलने वाला है। मोबाइल मिलने से सरकार को बहुत ज़्यादा घाटा हो सकता है और इस पर भी काफ़ी आरोप खड़े हो सकते हैं। जैसे कि आपको जानकारी के लिए बता दें कि सरकार यदि मोबाइल सभी बहनों को दे रही है तो काफ़ी इन पर इल्ज़ाम लगाए जा सकते हैं कि मोबाइल सिर्फ इस चुनाव को ख़रीदने का है, ऐसा हमारा किसी भी पार्टी का समर्थन करना नहीं है, सिर्फ आपको नए नए अपडेट्स देना है। इसलिए सरकार कोई भी मोबाइल किसी को नहीं दे रही है। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक करके रखें। हम इसी प्रकार का रोज़ नए अपडेट्स, रोज़ नई जानकारी लाते रहते हैं। तो मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।